सो हे गाइस तो कैसे हो आप लोग आ चुके हैं फिर से एक न्यू वीडियो पर। तो गाइस अगर चैनल पर नए होगे सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी तरह की मैं भी यहाँ पर वीडियो अपलोड करते रहता हूँ Price Action से रिलेटेड। सो गाइस यह मार्केट एक कंप्लीट डाउन ट्रेंड मार्केट है ना, एंड मैंने पहले ही आइडेंटिफाई कर लिया है मार्केट में, और जो मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन लगाया हुआ है वो मार्केट में हायर लो का लेवल है। ओके, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं वो लेवल, तो इसी वजह से वहाँ पर मैंने मार्क कर दिया है। सो गाइज अभी देख लेते हैं यहाँ पर क्या चल रहा है। मार्केट में डाउन ट्रेंड है और जब भी बायर्स आ रहे हैं वो रिट्रेसमेंट लाइक बनी जा रहे हैं अभी। तो हमें अभी दिख रहा है एक strong big green candle, but वो एक रिट्रेसमेंट बन चुके थे बायर्स। ओके, मार्केट में यहाँ पर क्या चल रहा है, मैं एक हॉरिजॉन्टल लाइन ले लेता हूँ गाइस, ताकि मेरे को ज़्यादा यहाँ पर परेशानी ना हो। ये एक सपोर्ट था और अभी अभी एक ग्रीन कैंडल बनी है, उसके बाद एक यहाँ पर डोजी कैंडल बन चुकी है, जो कि हमें बायर की सेल सॉरी बायर की पोजीशन यहाँ पर रिवील कर चुका है। यहाँ पर बायर्स के एंट्री हुई थी। अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं गाइस, सेलर कहाँ पर अवेलेबल है यहाँ पर, उसके हिसाब से हम ट्रेड लेंगे मार्केट में। ओके, जब तक कोई अच्छे से हम यहाँ पर प्रेडिक्शन ना कर लें तब तक हम यहाँ पर ट्रेड नहीं लेंगे, क्योंकि मार्केट अभी यहाँ पर लगभग फंसी हुई मार्केट है। ओके, यहाँ पर अभी अभी एक मॉर्निंग स्टार का पैटर्न बना हुआ है, आप देख सकते हो। ओके, अभी इसने कंटिन्यूशन साइन दिया है, बट इसकी क्लोजिंग जहाँ पर है वहाँ पर बाय लेवल है। ओके, लेवल है गाइस वहाँ पर, बट यह कैंडल के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि यह कैंडल ग्रीन भी बन सकती है। तो ऐसे में क्या किया जाता है कि ट्रेड हम नहीं लेते हैं, ओके, क्योंकि वहाँ पर सेलर भी आ सकता है, क्योंकि वहाँ पर विक के लेवल्स हमें यहाँ पर दिख रहे हैं, तो लाइक वहाँ से एक रेड कैंडल भी आ सकती है। तो हम वेट करेंगे गाइस इस कैंडल का। अभी अभी एक मॉर्निंग स्टार का पैटर्न हमें यहाँ पर दिख रहा है सपोर्ट पर, पीछे क्या है कि सपोर्ट था, सपोर्ट से यहाँ पर एक मॉर्निंग स्टार का पैटर्न दिख रहा है हमें, ये वाला सपोर्ट। तो लेट्स सी गाइस, अभी वेट कर लेते हैं, जब तक हमें कोई अपॉर्चुनिटी नहीं मिलती है तब तक मैं यहाँ पर ट्रेड्स प्लेस नहीं करूँगा। ओके ओके, कैंडल्स की क्लोजिंग वहीं पर है और हमें पता है कि सेलर कहाँ पर अवेलेबल है। सेलर इस कैंडल की अपर विक पर अवेलेबल है और यहाँ पर बायर्स अवेलेबल है। तो अभी डोजी कैंडल बनी है, तो वेट कर लेते हैं गाइस, मार्केट किस डायरेक्शन पर चली जाएगी वो हमें भी नहीं पता है, क्योंकि डोजी कैंडल का तो कोई पता नहीं है भाई। अभी वेट कर लेते हैं यहाँ पर हमें कौन सी अपॉर्चुनिटी मिलती है। हम यहाँ पर मॉर्निंग स्टार के साथ ट्रेड करेंगे गाइस। ओके ओके, कैंडल्स ऊपर चली गई है एंड अभी देखते हैं। ओके ओके गाइस, वेट करते हैं अभी। ओके ओके ओके, ऊपर चली गई candle. Okay okay guys, okay, यहाँ से मैंने अपनी पुट डायरेक्शन की एक ट्रेड लगा दी है गाइस एंड बने रहना वीडियो के अंत तक। एंड वहाँ से मैंने अपनी पुट की ट्रेड प्लेस कर दी क्योंकि वह एक अच्छा लेवल है सेलर के लिए। मैं यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन लगा देता हूँ। ओके, हॉरिजॉन्टल लाइन, ओके, ये वाला लेवल जो है एक अच्छा खासा सेलर का लेवल है। यहाँ से हमें सेलर ही देखने को मिले हैं। देखो कि इस टाइम पर यहाँ पर सेलर ही हमें इस लेवल पर देखने के लिए मिल रहा है। जब भी बायर्स ऊपर जा रहे हैं यहाँ से, इस पॉइंट से हमें सेलर ही देखने को मिल रहा है गाइस। तो ये बेहतर ट्रेड है। ओके, एंड मॉर्निंग स्टार बना हुआ था, हम ये भी याद रखेंगे कि बायर्स ऊपर की ओर कंटिन्यू कर सकता है क्योंकि अभी अभी मार्केट एक मॉर्निंग स्टार बना करके यहाँ से जा रही है। ओके, सेलर यहाँ पर रिट्रेसमेंट बन चुके हैं एंड अपनी वीकनेस शो कर दिया है एंड बायर्स यहाँ पर स्ट्रॉन्ग है। तो हमें यहाँ से बायर डायरेक्शन की ट्रेड लेनी है गाइस। यहाँ पर देखते हैं अभी। ओके, यहाँ से मैंने फिर से अपनी पुट डायरेक्शन की ही ट्रेड प्लेस की है गाइस। एंड बने रहना वीडियो के अंत तक। काफ़ी ज़्यादा ट्रेड मेरी लेट लगी है बट बहुत ज़्यादा गुड मार्जिन सेफ्टी से मेरी ट्रेड यहाँ पर लग चुकी है। यह कैंडल एक रेड कैंडल ही बनेगी एंड ट्रेड मेरी काफ़ी ज़्यादा मार्जिन सेफ्टी से लगी हुई है। एंट्री पॉइंट भी मेरी ठीक ठाक है। ओके, कैंडल्स जहाँ पर क्लोजिंग की है, जो अभी अभी रेड कैंडल बनी है पिछली वाली स्पिनिंग कैंडल, वो एक रेजिस्टेंस पर क्लोजिंग की है गाइस, वो सेलर का लेवल है, वहाँ से सेलर ही आएंगे। आप देख सकते हो पीछे वहाँ से सेलर ही कंटिन्यू किया था, तो वो एक रेजिस्टेंस है, इसी वजह से यहाँ पर मैंने ट्रेड लिया है। एंड वेट करते हैं अभी, जो अपॉर्चुनिटी मुझे मिलेगी वही ट्रेड मैं लूँगा। एंड मार्केट में देखा जाए तो मार्केट एक डाउन ट्रेंड पर भी है। ओके, तो लेट्स सी, अभी देखते हैं यहाँ पर इसकी क्लोजिंग कहाँ करवा रहे हैं। ओके, यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है कि यह एक बायर्स का लेवल था एंड मैंने यहाँ से फिर से अपनी कॉल ऑप्शन की ट्रेड प्लेस कर दी है गाइस। क्यों की है? क्योंकि वह एक लेवल था बायर का और कैंडल की क्लोजिंग लाइक वहीं पर है, तो इसी वजह से वहाँ से मैंने अपनी कॉल ऑप्शन की ट्रेड प्लेस कर दी है। एंड अभी देखते हैं यहाँ पर हमें हमारी ट्रेड यहाँ पर विन होती है या फिर लॉस होती है। ओके, तो लेट्स सी, वेट कर लेते हैं गाइस यहाँ पर इसकी क्लोजिंग का। ओके, वेट कर लेते हैं गाइस यहाँ पर, क्योंकि अभी भी दो कैंडल को रिट्रेसमेंट बनाया जा सकता है, क्योंकि अभी अभी हमने देखा है पीछे कि मॉर्निंग स्टार का पैटर्न बना हुआ है और मार्केट यहाँ से मॉर्निंग स्टार का पैटर्न बना करके ऊपर जा रही थी। सेलर यहाँ पर रिट्रेसमेंट बन रहे हैं, बाहर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। जो कैंडल की क्लोजिंग थी, दो कैंडल मिल करके भी इस स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल का 50% का ब्रेकआउट नहीं कर पाया है। ओके, इसी वजह से यहाँ पर मैंने ट्रेड लिया हुआ था अपनी कॉल ऑप्शन की।
ओके सो गाइज यहाँ से फिर से मैंने अपनी कॉल ऑप्शन की ही ट्रेड प्लेस कर दी है गाइज। जहाँ पर कैंडल की क्लोजिंग है वह एक अभी के लिए वो एक सपोर्ट की तरह बन सकता है। ओके, वहाँ पर बायर्स रिकवर कर रहे थे, मैंने वहाँ पर नोट किया था और इसी वजह से यहाँ पर मैंने ट्रेड लिया है कॉल ऑप्शन के लिए। बट वेट कर लेते हैं गाइस, वह एक रेजिस्टेंस भी था, बट मैंने वहाँ पर देखा कि बायर्स वहाँ से रिकवर कर रहे थे, तो लाइक वह एक सपोर्ट भी बन सकता है। जो बायर की, जो सेलर की पोजीशन है वो ऊपर लगभग यहाँ पर अभी सेलर बैठे हुए हैं, स्ट्रॉन्ग सेलर बैठे हुए हैं। तो लाइक वेट कर लेते हैं। एंट्री पॉइंट मेरी काफ़ी ऊपर जा कर के लग गई है गाइस, थोड़ी एंट्री इंटरनेट की प्रॉब्लम है। ओके, तो लेट्स सी वेट कर लेते हैं अभी इसकी क्लोजिंग का। ओके, कहाँ पर ये क्लोजिंग करते हैं एंड एंट्री पॉइंट मेरी काफ़ी ऊपर लगी है जा कर के, एंड वेट करते हैं अभी। ओके ओके गाइस, यह ट्रेड भी मेरी यहाँ पर विन हो चुकी है एंड मेरी मार्जिन सेफ्टीज तो नहीं लगी थी, एकदम ऊपर से जा कर के लगी थी गाइस ट्रेड, बट विन हो गई है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड इसको हमने मिस कर दिया है ट्रेड को, बट कोई प्रॉब्लम नहीं है। वहाँ पर हमने बताया था कि मैंने यहाँ पर सेलर का लेवल है, सेलर यहाँ पर अवेलेबल है, कैंडल्स जा कर के वहीं पर क्लोजिंग करती है, वहाँ से सेलर स्ट्रॉन्ग आने का प्रयास कर रहा है। हम देख रहे हैं कि मॉर्निंग स्टार का पैटर्न बना है तो मार्केट अपने टारगेट को हिट कर सकता है। ओके, ये वाला है मार्केट का टारगेट एंड इसका ब्रेकआउट करना है बायर्स को, तो बायर्स यहाँ तक ट्राई किए हैं। ओके, तो लेट्स सी गाइस, वेट कर लेते हैं अभी हम नेक्स्ट अपॉर्चुनिटी का एंड एक और ट्रेड लेंगे यहाँ पर, उसके बाद अपन यहाँ पर क्लोज कर देंगे। ओके, तो लेट्स सी अभी इसकी क्लोजिंग देखते हैं कहाँ पर करवा रहे हैं एंड इसके बाद अपन क्लोज कर देंगे। ओके ओके वहाँ से एक स्ट्रॉन्ग बायर्स की एंट्री आई है। ओके, यहाँ पर वेट कर लेते हैं, हमें कोई यहाँ पर आ, पता नहीं क्या हुआ है कि यहाँ पर जो कैंडल की क्लोजिंग हुई है वो इस ग्रीन कैंडल की अपर विक पर है, तो यह कैंडल एक ग्रीन कैंडल बन सकती है। बट बायर्स कहाँ से आए हुए हैं गाइस, बायर्स यहाँ से आए हुए हैं, तो इस कैंडल पर बहुत ज़्यादा अभी आ, मतलब कि वो है जगह है मतलब, तो इसका रिकवर कर सकते हैं सेलर। ओके, सेलर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है यहाँ पर अभी के लिए, क्योंकि एक इन्होंने एक विक छोड़ा है, तो सेलर आ सकते हैं यहाँ से। मार्केट को फिर से यहाँ से नीचे ले जाया जा सकता है, क्योंकि यहाँ पर अभी अभी हमें हैंगिंग मैन एक Candlestick देखने को मिल रहा है एक सेलर के लेवल से, तो मार्केट यहाँ से नीचे भी जा सकती है गाइस, ये भी हमें याद रखना है। मार्केट में अभी जो कैंडल खड़ी है वो स्ट्रॉन्ग ग्रीन कैंडल के 50% पर खड़ी है। ओके, तो यह लास्ट ट्रेड होगी मेरी। ओके, तो लेट्स सी गाइस, अभी वेट कर लेते हैं। कैंडल्स ने गैप अप किया है और कैंडल की क्लोजिंग वहीं पर है। ओके, कैंडल्स फिर से वहीं पर जहां पर बायर्स की अपर वीक पर है, वहीं पर फिर से कैंडल्स की ओपनिंग हुई है। तो यह कैंडल एक ग्रीन कैंडल भी बन सकती है। ओके, तो लेट्स सी गाइस, वेट कर लेते हैं यहाँ पर। ओके, मुझे यहाँ पर कोई कंफर्मेशन नहीं है कि ये कैंडल कौन सी बन सकती है, क्योंकि अभी अभी हमने देखा है कि यह मार्केट इसके बीच में फंसी है। अगर इसको हम कंपेयर करेंगे तो लगभग डोसी कैंडल, स्पिनिंग कैंडल हमें देखने को मिल सकता है गाइस। तो लाइक वेट कर लेते हैं यहाँ पर। ओके, क्योंकि मार्केट इसके बीच पे फंसी हुई है। हमें पता है कि इसने गैप अप किया है, वो गैप अप सेलर की ओपनिंग प्राइस पर किया है, वो एक अभी के लिए रेजिस्टेंस बन चुका है, क्योंकि ये एक सपोर्ट की तरह काम करता है, बट यहाँ पर सेलर्स हमें देखने को मिला है। ओके, अभी इसकी क्लोजिंग देख लेते हैं गाइस, इसके बाद ही हम यहाँ पर ट्रेड लेंगे। ओके, यहाँ पर बायर्स आए थे। ओके, तो इनकी क्लोजिंग वहीं पर है। तो गाइस यहाँ पर डोजेस बन रहे हैं, तो यहाँ से हमारा निकलना ही बेहतर रहेगा, यहाँ से अपन निकल लिए हैं। ओके, यह मार्केट अभी क्या कर रहा है, ओके यहाँ पर देख लेते हैं। डाउन ट्रेंड था, मार्केट में हाई के ऊपर हाई लग रहे हैं। ओके, तो मार्केट यहाँ पर फंसी हुई है। ऐसे मार्केट पे लॉस होने के बहुत ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि यहाँ पर दोनों पार्टी अपना ट्रेंड चलाने के लिए कोशिश करते हैं। ओके, तो यहाँ पर अभी मॉर्निंग स्टार तो नहीं बना है। ओके, ऊपर क्या बना हुआ है कि ऊपर डार्क क्लाउड का पैटर्न बना करके सेलर नीचे आए हैं। तो लेट्स सी गाइस, यहाँ पर एक ही ट्रेड्स मेरे को लेनी है, उससे ज़्यादा नहीं लेना है। ओके, वहाँ पर क्या है कि वहाँ पर ओके एक हमें सपोर्ट का ब्रेकआउट देखने को मिला था। ओके, 54 से उसको पुसा रहा है। ओके गाइस, वेट करते हैं अभी। ओके, कैंडल्स ने यहाँ पर गैप अप किया है और वह गैप अप उसका ब्रेकआउट करने के लिए हुआ है। ओके, इसका इन्होंने ब्रेकआउट करने के लिए ये इन्होंने गैप, गैप डाउन किया है। लेट्स सी कि यहाँ से मैंने अपनी कॉल ऑप्शन की ट्रेड प्लेस कर दी है गाइस। ये कोई हंड्रेड परसेंट सो ट्रेड नहीं है, ये लॉस भी हो सकता है। ओके, क्योंकि ट्रैप तो ट्रैप भाई, गैप अप गैप डाउन पर ऐसा ही होता है। ओके, क्या होता है कि मार्केट में दिखाया जाता है कि भाई लेवल है एंड ब्रेकआउट नहीं कर पाया है एंड गैप डाउन किया है उसका ब्रेकआउट करने के लिए, बट ऐसा नहीं होता है, लॉस वो करवा देते हैं। ओके, धोखा दे देते हैं। तो ये लॉस हो रहा है गाइस एंड ये मेरी लास्ट ट्रेड थी एंड हो सकता है यहाँ से मैंने एमटीजी भी प्लेस कर सकूँ। ओके, अगर मेरे को सो ट्रेड यहाँ पर मिलता है गाइस तो।
ओके सो गाइज यहाँ से मैंने अपनी दो trade call of sorry put direction की प्लेस कर दी है एंड जहाँ पर मैंने हॉरिजॉन्टल लाइन रखा है वो एक डोजी का लेवल है, उसका ब्रेकआउट हुआ और मैंने यहाँ से ट्रेड अपनी पुट डायरेक्शन के लिए प्लेस कर दिया है। एंड मेरे को यहाँ पर बायर्स के पर भरोसा नहीं करना चाहिए था क्योंकि पीछे मोमेंटम था गाइस, और आप देख सकते हो कि मार्केट की अभी कंडीशन जो है वो डाउन मूवमेंट में है, डाउन मूवमेंट में है। तो हमें एक बायर्स के ऊपर भरोसा नहीं करना था और मैंने यहाँ से बायर्स के लिए चला गया था क्योंकि ऊपर मोमेंटम भी था सेलर का, इसीलिए ये ट्रेड मेरी लॉस थी। एंड अभी मैंने एमटीजी की प्लेस किया है क्योंकि वहाँ पर मैंने अच्छे से कंफर्मेशन लिया कि डोजी का जो लेवल ब्रेकआउट हुआ है वो क्लियर ब्रेकआउट हुआ है और मार्केट को अभी इस पॉइंट तक जाना था जहाँ तक, जहाँ से बायर्स आए हुए थे, यहाँ से बायर्स आए थे तो यहाँ तक सेलर को जाना था। और ये वाली डोजी का लेवल है गाइस, ये वाली डोजी का लेवल है, मैंने यहाँ पर हॉरिजॉन्टल लाइन लगाया हुआ था। ओके, और यह ट्रेड मेरी यहाँ पर विन हो गई है और मेरी लॉस जो है वो रिकवर हो गई है। तो सो गाइस चलो मिलते हैं अगले वीडियो पे। चैनल पे नए हो गए सब्सक्राइब कर लेना and thank you, good bye.